2009 में Rahul गांधी जी का 50 लाख से बढ़कर वो 9 करोड़ की असेट बन जाती है।
Rahul गांधी जी, आपकी कमाई का स्रोत क्या है? एक हमने वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट भी देखा है।
2019 के लोकसभा चुनाव से पहले आय से अधिक संपत्ति के मामले में गांधी परिवार बुरी तरह घिरता नजर आ रहा है। BJP ने कांग्रेस अध्यक्ष Rahul गांधी और प्रियंका गांधी पर इतने गंभीर आरोप लगाए हैं कि कांग्रेस से जवाब देते नहीं बन रहा। BJP का आरोप है कि Rahul गांधी कोई काम नहीं करते तो फिर उनके पास करोड़ों रुपए की जायदाद कहां से आई। शनिवार को BJP नेता रविशंकर प्रसाद ने Rahul गांधी के 2004 से 2014 के हलफनामे को आधार बनाते हुए पूछा कि 2004 में 55 लाख की संपत्ति वाले Rahul की संपत्ति 2014 में 9 करोड़ कैसे हो गई।
Rahul गांधी जी, आपकी कमाई का स्रोत क्या है? बहुत डेवलपमेंट पर चर्चा होती है। एक हमने वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट भी देखा है, जहां पर 6-7 लाख रुपया लगाइए और 2-3 वर्षों में 700-800 करोड़ की संपत्ति के मालिक हो जाइए। तो एक वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट हमने देखा है। अब हमें एक Rahul Gandhi model of development भी दिखाई पड़ रहा है। Rahul गांधी जी एमपी हैं और उनकी कमाई का साधन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की तनख्वाह है, और तो वो कोई उनके पास स्पष्ट आय का साधन नहीं है एज ए प्रोफेशनल या बाकी कुछ। उनके इलेक्शन एफिडेविट में देखा जाए तो 2004 में उन्होंने अपनी संपत्ति को डिक्लेयर किया था 55,38,123। 2004 के अपने इलेक्शन के एफिडेविट में Rahul गांधी ने अपनी संपत्ति बताया था 55,38,123। ये 2009 के चुनाव में 2 करोड़ हो गई और 2014 के चुनाव में 9 करोड़ हो गई। अब एमपी की तनख्वाह कितनी होती है हम भी जानते हैं, वो भी जानते हैं।
दरअसल Rahul गांधी के चुनावी हलफनामे में दाखिल जानकारी के मुताबिक 2004 में उनके पास पचपन लाख तिरासी हजार एक सौ तेईस रुपए की कुल संपत्ति थी। 2009 में ये संपत्ति बढ़कर 2 करोड़ हो गई। 2014 में ये संपत्ति बढ़कर 9 करोड़ हो गई।
BJP ने इसमें Rahul के बहनोई रॉबर्ट वाड्रा को भी निशाने पर लिया और पूछा कि क्या ये वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट है, जिससे महज 10 साल के भीतर एक सांसद की संपत्ति करीब 8 करोड़ 45 लाख तक बढ़ जाती है। कांग्रेस को घेरने का जो सिलसिला शनिवार से शुरू हुआ था, रविवार को भी जारी रहा और अगले दिन BJP के Sambit Patra पूरी डिटेल के साथ मीडिया के सामने आए और Rahul प्रियंका पर ताबड़तोड़ हमले किए।
ये एकमात्र ऐसा परिवार है मित्रों, कोई काम नहीं करती है ये परिवार, सूती कपड़े पहनते हैं, कोई काम नहीं करती है, मगर करोड़ों खरबों रुपए न जाने कहां से छप्पड़ फाड़ के इनके पास आ जाती है। कहां से आती है ये पैसे, ये खुलासा हम कर रहे हैं। एक फार्म हाउस है, कहां है ये फार्म हाउस? दिल्ली में। दिल्ली में कहां है? मेहरौली में है। कितना बड़ा है फार्म हाउस? चार दशमलव छह नौ एकड़, लगभग पांच एकड़ का ये फार्म हाउस है। और इस फार्म हाउस में कौन रहते हैं, कौन मालिक है फार्म हाउस के? Rahul जी और प्रियंका जी, भाई बहन दोनों इस पांच एकड़ के फार्म हाउस के मालिक है। और इस फार्म हाउस का नाम क्या है? <laughs> ये फार्म हाउस का नाम भी उन्होंने इंदिरा फार्म हाउस रखा है। इस फार्म हाउस का कॉस्ट है नौ लाख रुपए और उससे आप रेंटल अर्न करते हो जो कि चार से नौ गुना अधिक है उसके रेट से। करोड़ों रुपए का रेंटल अर्न हो रहा है, इसकी प्राइस नौ लाख रुपए है। आप सोचिए, Rahul has yet again thought that people of this country are Rahul Gandhi, they won't understand.
आय से अधिक संपत्ति के मामले में अब Rahul गांधी बुरी तरह फंस गए हैं। BJP का कहना है कि वो हर मंच पर इस मामले में गांधी परिवार पर हमला करेगी। जाहिर है आने वाले दिनों में कांग्रेस को इन सवालों के जवाब देने ही होंगे।
Rahul गांधी जी सवाल हमसे पूछते रहते हैं, वो सवाल में कितनी सच्चाई होती है, कितना वजन होता है, आपको पता ही है। कल हम लोगों ने विस्तार से जब एक्सपोज कर दिया कि पूरा जो येदियुरप्पा जी के संबंध में एक फेक डायरी की बात थी, वो उन्हीं के नेता डी शिवकुमार ने अपने यहाँ इनकम टैक्स रेट में दी थी और जिसकी सच्चाई को वो खुद प्रमाणित नहीं कर पाए और बाद में कहा कि इसका ओरिजिनल मेरे पास नहीं है। सीबीडीटी का भी जवाब आया था। आज मित्रों हमें कुछ Rahul गांधी से सवाल पूछना है। Rahul गांधी जी, आपकी कमाई का स्रोत क्या है? बहुत डेवलपमेंट पर चर्चा होती है। एक हमने वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट भी देखा है, जहां पर छः सात लाख रुपया लगाइए और दो तीन वर्षों में सात आठ सौ करोड़ की संपत्ति के मालिक हो जाइए। तो एक वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट हमने देखा है। अब हमें एक Rahul Gandhi model of development भी दिखाई पड़ रहा है।
Rahul Gandhi ji MP हैं और उनकी कमाई का साधन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की तनख्वाह है, और तो वो कोई उनके पास स्पष्ट आय का साधन नहीं है एज ए प्रोफेशनल या बाकी कुछ। उनके इलेक्शन एफिडेविट में देखा जाए तो 2004 में उन्होंने अपनी संपत्ति को डिक्लेयर किया था 55,38,123। 2004 के अपने इलेक्शन के एफिडेविट में Rahul गांधी ने अपनी संपत्ति बताया था पचपन लाख अड़तीस हजार वन ट्वेंटी थ्री। ये 2009 के चुनाव में 2 करोड़ हो गई और 2014 के चुनाव में 9 करोड़ हो गई। अब एमपी की तनख्वाह कितनी होती है हम भी जानते हैं, वो भी जानते हैं। मैं सुप्रीम कोर्ट का छोटा-मोटा वकील था, अब मंत्री हूं तो तनख्वाह कितनी मिलती है पता है। तो Rahul गांधी जी ये कृपया बताइए कि what is this Rahul Gandhi model of development, कि without any ostensible source of income from a mere fifty-five lakh thirty-eight thousand one twenty-three in 2004, your asset grew to 9 crore in 2014. हम ये जानना चाहेंगे। अगर हम गलत बोल रहे हैं तो आप सफाई दे दीजिए। हमने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था कि एच एल पहवा साहब के बारे में बताया था कि कैसे एच एल पहवा साहब ऐसे शख्स हैं कि पूरा परिवार उन्हीं से जमीन खरीदता है और बेचता भी है। 26 लाख की जमीन खरीदी गई, Rahul जी की बहन ने भी जमीन खरीदी और उनको महंगे दाम पे बेच दिया। पहवा जी ने कहा मेरे पास फंड नहीं है, तो फंड उनको एक थम्पी साहब ने दे दिया। थम्पी साहब के भंडारी साहब से क्या संबंध थे, इसको हमने विस्तार से आपके सामने रखा है और ओप इंडिया ने भी अपने वेबसाइट पर इन विषयों को विस्तार से रखा है, जिसके बाद हमने कहा था। लेकिन आज सुबह से अनिल बलूनी और हम लोग थोड़ा गुना भाग कर रहे थे, शपथ पत्र को देखा तो हम लोग की आंखें चौंक गई कि सिर्फ एमपी की कमाई से 55 लाख से 9 करोड़ संपत्ति कैसे हो जाती है। अब कोई किसी को किराए पर दे, इसे तो हमें कुछ नहीं कहना है, लेकिन जब नोटिस होती है तभी किराए पर रेंट चढ़ जाता है और एफटीआईएल 40 लाख रुपए का एक इंटरेस्ट फी चेक पेमेंट करता है, ये क्या है?
ये बातें मैं आपसे इसलिए कहना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी ने पूर्व में पहवा से जो 26 लाख की जमीन खरीदी गई थी उसको उसने स्वीकार किया है। हमने संजय भंडारी और थम्पी के संबंधों के बारे में चर्चा की थी। संजय भंडारी फ्यूजिटिव है, आपको पता है। दामाद श्री से उनके संबंधों की चर्चा बहुत हुई है लंदन की प्रॉपर्टी को लेकर। और उन्होंने, हमने ये भी बताया था कि वो एयरबस के भी डीलर, ये मेरे ख्याल में लॉबिस्ट थे, और एयरबस यूरोफाइटर बनाते हैं जो राफेल का कॉम्पिटिटर था। ये सारी बातें हमने आपसे चर्चा की थी पहले। लेकिन ये फ्यूचर टेक्नोलॉजी जो है, ये बताना बहुत जरूरी है कि 10 महीने, और ये उनकी सरकार के समय नोटिस हुआ था, अगर आपको पूरा याद होगा, 2013 की बात है, 12-13 की। तो फ्यूचर टेक्नोलॉजी को नोटिस होती है और 10 महीने के अंदर फार्म हाउस का किराया हो जाता है, पेमेंट हो जाते हैं। ये क्या मतलब है? ये मामला बहुत ही गंभीर है। लेकिन सबसे, हाँ, एक बात और भी है, आज ये हम सवाल Rahul गांधी से पूछ रहे हैं, क्या आपने यूनिटेक से दो प्रॉपर्टी खरीदी है क्या? The BJP today is asking a question, have you purchased two properties from the Unitech? एक है 1.44 करोड़, एक है 5.36 करोड़। हम चाहते हैं पहले वो डिनाई कर दें, अगर डिनाई करेंगे तो देखेंगे फिर। लेकिन यूनिटेक के बारे में बताना क्यों जरूरी है? यूनिटेक कौन है? 2G, याद होगा आपको। इसके जो प्रमोटर थे वो बहुत दिन जेल में बंद थे। अब 2G को हमने अपील में चैलेंज कर रखा है कस कर करके, लेकिन 2G का ट्रायल का मैक्सिमम पीरियड है हमारे सत्ता में आने के पहले का, आपको याद होगा कोर्ट के आदेश पर। और मैंने पहले भी कहा था कि 2G का judgement legally unsound, morally improper judgement है, एक कानून के छात्र के ऊपर मैंने कहा था। लेकिन उसमें जज की एक टिप्पणी है, बहुत रोचक है, कि मैं 7-8 साल से एविडेंस की प्रतीक्षा कर रहा था, एविडेंस नहीं आया था। तो ये एविडेंस की प्रतीक्षा और प्रॉपर्टी का परचेज, इसमें कोई संबंध है क्या?
ये बात हम उठाना चाहेंगे। वो विषय इसलिए आवश्यक है कि अभी वो मामला अपील में है और हम लोगों ने बहुत कस के उसको एक्सपीडिशियस अपील की हियरिंग के लिए कहा है और जितना प्रामाणिक संख्या में दस्तावेज है निश्चित रूप से उसमें एक सार्थक बहस होगी, निर्णय होगा। But just to concretise again, Rahul ji, please tell the nation if you are asking questions to us कि अब देश के सामने दो पैमाने हैं। एक पैमाना है कि narendra modi अगर उनको कोई चीज गिफ्ट मिलती है तो पब्लिक गिफ्ट होता है, लोग खरीदते हैं, जो पैसा आता है वो नमामि गंगे को दे देते हैं। दूसरा है साउथ कोरिया जाते हैं, उनको इंटरनेशनल पीस अवार्ड मिलता है, जो पैसे मिलते हैं वो उसको नमामि गंगे में दे देते हैं। और आपको modi जी की ये भी कहानी पता होगी कि जब वो लगभग चौदह वर्ष गुजरात के मुख्यमंत्री होने के बाद जब वहां से चले तो उनके सेक्रेटरी ने पूछा कि सर इस पैसे का क्या किया जाए, क्योंकि, क्योंकि विधायक बनने के पहले तो उनका कोई बैंक अकाउंट था भी नहीं। कहा कितने पैसे का? इक्कीस लाख रुपये हैं। तो कहा हमारे मुख्यमंत्री कार्यालय के चपरासी के बच्चों में बांट दो, उन्होंने सेवा किया है, और वहां से चले आए। तो एक तरफ ईमानदारी का ये पैमाना है और एक तरफ कोई प्रामाणिक कमाई का साधन नहीं एमपी की तनख्वाह के अलावे, और पचपन लाख से बढ़कर प्रॉपर्टी नौ करोड़ हो जाती है। तो ये हम सवाल उठा रहे हैं, हम उम्मीद करेंगे Rahul गांधी इसका जवाब देंगे।